Hello everyone, welcome back to my channel Priya loves kitchen. जैसा कि आप देख सकते हैं ये Sandwich की रेसिपी है, लेकिन ये विदाउट ब्रेड है, ब्रेडलेस Sandwich है, फुल ऑफ वेजीज। तो इसे ना झटपट बना के हम तैयार कर सकते हैं, बहुत इजी वे में हम बनाएंगे इसको। तो चलिए जल्दी से देखते हैं इसका इंग्रेडिएंट्स। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक कप सूजी लेंगे और वही नाप से हम एक कप दही लेंगे। एक टीस्पून जितना हम लाल मिर्च चिली फ्लेक्स जो होता है वो डालेंगे। हाफ टी स्पून जितना नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। इन सारी चीज़ों को पहले हम मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि सूजी बहुत ज़्यादा, जो कि हम जानते हैं कि बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है, तो ये सूखा सूखा हो जाएगा। इसलिए पहले हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद जितना पानी लगेगा ना वो ऊपर से हल्का हल्का करके थोड़ा थोड़ा ग्रेजुअली हम डालेंगे इसमें। एक साथ बहुत ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है, क्योंकि इसको बहुत ज़्यादा रनी नहीं बनाना है, थोड़ा गाढ़ा रखना है हमें। ये सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं अच्छे से। तो अब हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी मिलाएंगे और एक स्मूथ बैटर बनाएंगे, लम्प्स फ्री बैटर बना लेंगे। थोड़ा पतला घोल बनाने के बाद हम इसमें सारी ग्रीन वेजीज डालेंगे, जो भी हरी सब्जियां हमें इसमें डालनी है वो हम डालेंगे। तो ये बैटर बन गया। अब हम इसमें बिल्कुल बारीक कटा हुआ गाजर डाल देंगे, कॉर्न डालेंगे, जो भी हरी सब्जियां आपको पसंद है वो आप इसमें डाल सकते हैं। एक मीडियम साइज़ का कैप्सिकम है वो बारीक कट करके हमने इसमें डाला है। एक अनियन डाल देंगे बारीक कट करके मीडियम साइज़ का। ये सारी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये सब कुछ अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ब्लैक पेपर। देखिए इस तरह का कंसिस्टेंसी होना चाहिए, बहुत पतला भी नहीं और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी ना हो। थोड़ा सा ब्लैक पेपर हम डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून जितना। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बैटर में। और उसके बाद ना हम इसे कवर करके थोड़ी देर तक रेस्ट करेंगे। टेन से फिफ्टीन मिनट्स तक इसको कवर करके रख देंगे। और फिर हम अपना Sandwich मेकर को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लेते हैं। चारों तरफ से ना इसे अच्छे से ग्रीस कर लेंगे हम। और जो बैटर हमने बनाकर रखा था पंद्रह मिनट से ज़्यादा हो गया है, तो वो बैटर को अब हम इसमें डाल देंगे। एक बार अच्छे से मिला लेंगे घोल को और उसके बाद हम इसमें डालेंगे। इस तरह से डालना है हमें। और ये स्लाइस चीज़ है तो इसे हम चार पार्ट में कट कर लेंगे, डायगनली तिरछा कट करेंगे और इस तरह का ट्रायंगल शेप छोटा-छोटा हो जाएगा तो वो हम ऊपर से रख देंगे।
सारे में हम इसी तरह से चीज़ रख देंगे। और फिर से ना बैटर का एक लेयर इसके ऊपर से हम डाल देंगे। बहुत झटपट बन के बहुत ज़्यादा इजी स्नैक्स है ये। तो जब भी मन करे हम ब्रेकफास्ट में या लंच बॉक्स में आराम से इसको डाल के दे सकते हैं। सभी को बहुत पसंद आता है और थोड़ा हेल्दी भी है। विदाउट चीज़ भी आप इसको बना सकते हैं। तो ये दूसरी तरफ़ से भी अच्छे से रख दिया है। चीज़ रखने के बाद एक दूसरा लेयर भी हमने लगा दिया है इस पर सारों पे। अब हम इसको बंद कर देंगे लिड को और सात से आठ मिनट तक ना इसको अच्छे से कुक होने देंगे। देखिए इस तरह का हो जाएगा कुछ सात से आठ मिनट के बाद। बीच में एक बार आप खोल के देख सकते हैं कि वो अच्छे से बन रहा है या नहीं। सात से आठ मिनट लगभग लग ही जाते हैं ये अच्छे से बनने में। तो अब बस हम इसको निकाल लेते हैं। दूसरी तरफ़ से भी देखिए काफ़ी अच्छे से बन गया है ये। तो बस अब हम इसको निकाल लेंगे सर्विंग प्लेट पे और दूसरा बैच भी इसी तरह से बना लेंगे। तो सारा पहले हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ये हमारा फ़र्स्ट बैच बन गया है, दूसरा बैच भी हम इसी तरह से बना लेते हैं। अब हमें ऑयल से ग्रीसिंग करने की ज़रूरत नहीं है Sandwich मेकर को। तो उसी तरह से हम फिर से एक लेयरिंग देंगे बैटर का। सारों पे उसी तरह से हम बैटर रख देते हैं। अच्छे से ना हम स्प्रेड कर लेंगे इसको चारों तरफ़, ताकि एक अच्छा शेप आए, दिखने में भी अच्छा लगे। सब पे हमने रख दिया है बैटर को। अब आपको चाहिए अगर चीज़ नहीं, विदाउट चीज़ भी बनाना है तो इस तरह से बना सकते हैं, और अगर चाहिए तो चीज़ रख के बना सकते हैं। बस फिर से हम इसे पाँच से छः मिनट तक पकने देंगे। देखिए इस तरह का कलर चेंज हो गया है इसका। काफ़ी क्रिस्पी और काफ़ी क्रंची बन के तैयार होता है ये भी Sandwich और बहुत स्वादिष्ट लगता है। इसमें हमने जितने भी ग्रीन वेजिटेबल्स है वो तो डाली है, तो आराम से आप बच्चों के टिफ़िन में भी इसको बना के झटपट से दे सकते हैं और बहुत इजी वे में बन के तैयार हो जाता है। बहुत ज़्यादा कुछ इंग्रेडिएंट्स भी हमने इसमें नहीं डाला है। मिर्च आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, अगर बच्चों को पसंद है ना पसंद है तो आप डालें, वरना स्किप कर सकते हैं। दूसरा बैच भी हमने इसी तरह से बना लिया है। ये देखिए हमारा नो Bread Sandwich कितने इजी वे में बन के तैयार हो गया है। देखिए एक मिनट तोड़ के आपको दिखाती हूँ। अंदर से भी कितना अच्छा लेयरिंग दिखेगा इसका आपको, फुल ऑफ वेजीज।
तो ये हमारा नो Bread Sandwich बन के तैयार है। बिल्कुल पाँच से दस मिनट में ये बन के तैयार हो जाता है और बहुत स्वादिष्ट तो लगता ही है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को और मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये कलर आने के बाद ना ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बनता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको। Thanks for watching, enjoy.